हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? अभी सेमेस्टर वन का तो देखो एग्जाम गोइंग ऑन शायद हो गया है, मैं अभी पेपर देख के एनालिसिस भी कर दूंगा। अभी जो मैं वीडियो बना रहा हूं फिलहाल बना रहा हूं जिनका अगला एग्जाम है that is semester three BCom honours का एग्जाम है, और वो भी sol का। बहुत सारे बच्चे कमेंट में पूछते हैं सर ये तो कब पेपर है, हमारा तो इस दिन है। हर किसी की पता नहीं, फाइनेंशियल मैनेजमेंट के तीन पेपर दिखा चुका हूं ऑलरेडी मैं, और चौथा पेपर मैं अब दिखाऊंगा आपको अगले संडे, ठीक है। इसके पेपर में काफी बच्चों का ये कहना है कि सर हमने पहले पढ़ा था। यहाँ पे दो तरीके के बच्चे हैं, एक बच्चे कह रहे हैं सर पहले तो पढ़ रहे थे अब हम भूल गए। दूसरे स्टूडेंट कह रहे हैं सर अभी तक हमने कुछ नहीं पढ़ा तो कैसे करना है। तो इस केस के लिए मैंने इस बार डिसाइड किया है कि इन सात दिनों में आपके साथ रहूंगा और ज्यादा से ज्यादा आपके प्रॉब्लम को मैं सॉल्व सॉल्व करूंगा। जो बच्चे भूल गए उनके लिए क्विक रिवीजन होगा, चाहे जो बच्चे पेड हैं वो भी देखते हैं ये वीडियो को जो है तो उनके लिए होगा, मैं अलग से नहीं। और जो बच्चे कुछ नहीं पढ़े उनके लिए कैसे पढ़ना है, how to study, how to study daily basis पे आपको इसके अंदर दिया जाएगा। आप परेशान होते हैं जैसे कि सर हमने ये पढ़ लिया अब ये कैसे करें, इसको कैसे करें, तो वो सारी चीजें कराई जाएगी, ठीक है ना। तो एक तो ये चीजें हमने इस बार प्रोविजन कराया है कि ये चीजें हम सेवन डेज के लिए, यानी सिक्स डेज, सेवन डेज तो आपका एग्जाम ही है, सिक्स डेज के लिए हम ये चीजें लेके आ रहे हैं। दूसरी चीज सर, जो बच्चे अभी कुछ भी नहीं स्टार्ट कर पाए उनको भी बता देते हैं सर फाइनेंशियल मैनेजमेंट के अंदर आपके कुछ एक चैप्टर, कुछ एक यूनिट, मैं हर बार बोल रहा हूं और आ, आ, ऐसा नहीं है कि मैं बोल रहा हूं और आ नहीं रहा, आ भी रहा है। लीवरेज, लीवरेज चैप्टर सर पहली बार क्यों बोल देते हो आप फर्स्ट टाइम पे? इसके पीछे रीजन है, लॉजिक है। लॉजिक ये है कि ये चैप्टर बेस है पूरे fm का। यहां से हमें इनकम स्टेटमेंट निकालना आता है, यहां से हमें कंट्रीब्यूशन पता चलता है, यहां से हमें ईपीएस पता चलता है, यहां से हमें बहुत सारी चीजें पता चलता है कि स्टेटमेंट एक्चुअल में प्रॉफिट वगैरह डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होता है। नंबर दो की बात करें तो नंबर दो पे लीवरेज के बाद आपने करना है ईबीआईटी, और मैं कहूं तो ये दोनों चैप्टर एक ही है, लेकिन अब क्या करें, EBT, sorry EBIT and EPS, ठीक है। इसके अंदर मैंने हर किसी को हर टाइम अवेयर किया है, टॉपिक वाइज भी कितने टॉपिक हैं। नंबर तीन पे आपने पढ़ना है सर कॉस्ट ऑफ कैपिटल, नब्बे नंबर का पेपर आएगा। मैंने पेपर एनालिसिस करके भी डाला है कि कैसा पेपर आएगा, आप अब पिछली वीडियो को इसके लिंक डिस्क्रिप्शन में भी और आई बटन में भी डाल दूंगा। इसके बाद आपको करना है वैल्यू ऑफ फर्म। अगर आप इतना कर लेते हैं, मेरा मान करके अगर आप इतना पढ़ लेते हैं तो मान के चलिए ये आपको दिला देता है लगभग लगभग तीस नंबर के आसपास आप इस चैप्टर में से आएगा। सर समय कितना देना है इन चैप्टर को? सर समय देखो मैं बोलूंगा, लेकिन मेरे स्ट्रेटेजी के हिसाब से चलोगे तो ना, लीवरेज के लिए आपको देना है दो दिन, दो दिन भी नहीं, मान के चलो one and one half days, थोड़ा टाइम। इसके लिए हाफ डे, इसके लिए आपका वन डे और इसके लिए आपको देना है वन डे। तो टोटल एक दो तीन से चार दिन में आपको ये खत्म करना है, ठीक है। और जित, क्योंकि अब देखो मैं यहाँ पे डेज लिख रहा हूँ अपने अकॉर्डिंग, अब आपको सिर्फ fm ही पढ़ना है तो आप एक दिन में भी चीजों को खत्म कर सकते हो, लेकिन पहले मेरे से पूछ लेना सर पहले क्या करें, पता चला आप फाइनल क्वेश्चन करने बैठ गए, दिक्कत हो जाएगी। इसके बाद करिए आप सर डिविडेंड। सर डिविडेंड कितने? सर ये तीन से चार घंटे में खत्म हो गया, चार घंटे के अंदर आराम से खत्म किया जा सकता है और इसमें से आपका उन्नीस नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा, डन है ये, ठीक है। इसके बाद सर नंबर तीन के बाद नंबर चार पे करिए सर, किसका नंबर तीन पे करिए आप क्या, आपका वर्किंग कैपिटल। इसके बाद ऑपरेटिंग साइकिल जरूर करें ये वर्किंग कैपिटल, ऑपरेटिंग साइकिल। इसके बाद आपने करना है इसमें आ, क्रेडिट पॉलिसी, ये सभी को कर लें, इसमें से उन्नीस नंबर का क्वेश्चन आएगा, टाइम ज्यादा नहीं लगेगा, चार से पांच घंटे में इसको आप निपटा देंगे, ये कर लीजिए। रह गया कैपिटल बजटिंग, उसकी मैं रिवीजन वीडियो डालूंगा, जो कि देखो अगर मैं बोलूं कैपिटल बजटिंग इतनी जल्दी हो जाएगा तो नहीं, लेकिन मैं इतना जरूर करा दूंगा रिवीजन वीडियो डाल के यूट्यूब पे कि आपको कुछ थोड़ा बहुत समझ में आ जाए उसमें से। बाकी इन सभी के अंदर हालांकि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एक्सपेक्टेड है जो कि एग्जाम में आएगा, इस नाम से हमने जो पेड बच्चे हैं उनका तो कोर्स बना दिया है और यूट्यूब पे हमने तो कोर्स डाला हुआ है। जिन बच्चों ने पहले पढ़ रखा था उनको पता है भैया जो पढ़ाया था वही आएगा, वहां पे थोड़ा सा कैटेगरीज करना मुश्किल हो जाता है। जो बच्चे स्टार्टिंग से पढ़ रहे हैं उन सभी बच्चों को कहूंगा no need to any course buy करने की जरूरत नहीं है, पढ़ते रहिए, हो जाएगा। जो बच्चे अभी देख रहे हैं कुछ भी नहीं पढ़ा, उन बच्चों को मैं यही सलाह दूंगा आप यूट्यूब पे अभी फिलहाल इस वीडियो को मत देखिए, मतलब इस वीडियो को तो देखिए, बाकी कोर्सेज के अंदर आप पजल हो जाएंगे, एक इसका करें कि उसका करें, ये भी आ रहा है वो भी आ रहा है, और आपका अननेसेसरी छह दिन सात दिन निकल जाएगा। आप उसके लिए कोर्स ले सकते हैं, कोर्स में ज्वाइन कर सकते हैं। थ्री हंड्रेड रुपीज आपका प्राइस रहता है कोर्स का। अब बोलेंगे सर सात दिन का मिनिमम कॉस्ट हमें यही पड़ रही है, जो कि कॉस्ट ही है ये, जो कि हम यहाँ पे आपको कोट, कोट कर रहे हैं। थ्री हंड्रेड प्राइस रहता है, इसके अंदर सारी चीजें आपको फैसिलिटी मिल जाती है। लेकिन सर ये सब क्यों बता रहे हो, अब क्या करेंगे फैसिलिटी के मुद्दे की बात आप सुनिए। आप यहाँ पे लीवरेज को जो आप यूट्यूब से शायद सात घंटे में खत्म करेंगे, यहाँ तीन से चार घंटे में हो जाएगा। उसके अकॉर्डिंग वीडियो कस्टमाइज है, उसके अकॉर्डिंग आपको सजेशन दे दिया जाता है। और हर बच्चे का जो होता है ना एक अपना कैपेसिटी होता है, तो जब हमारे पास कॉल आता है बच्चों का तो हम उसके कैपेसिटी पूछते हैं कि पहले क्या पढ़ा था, बैकग्राउंड बताओ आपने पहले, जैसे कि आ, हम बात करते हैं कि और भी सब्जेक्ट्स जैसे कॉर्पोरेट अकाउंट कैसा था आपका, या एफए कैसा पढ़ा आपने, और या कोई और प्रैक्टिकल मैथ्स में क्या रहा हाल, उसके अकॉर्डिंग हर बच्चे को हम बताते हैं कि आपको ये पढ़ना चाहिए।
मैं यहाँ पे कॉमन एक जनरल सॉल्यूशन बता सकता हूँ कि ये ये पढ़िए, उसके अकॉर्डिंग। कई बार मैं बच्चों को बोलता हूँ सर मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा, पास होना और थ्योरी बता दीजिए, तो फिर उसके अकॉर्डिंग मैं बताता हूँ कि उसको ये करना है। तो वो चीजें थोड़ी सी आपको फर्क पड़ेगा, एक गाइडेंस चाहिए आपको। तो जिसको लगता है कि भैया ये हेल्पफुल हो सकता है, 300 है, मैंने इसके अंदर तो पहले ही अनाउंसमेंट किया हुआ कि अगर आप पास नहीं होते तो आप 100% रिफंड ले जाइए विदाउट एनी क्वेरी। जैसे बस आपका रिजल्ट आएगा, रिजल्ट आने के बाद अपना रिजल्ट भेजिएगा, मैंने कोर्स लिया था और मैं पास नहीं हुआ, रिफंड लीजिए। मैं ये नहीं पूछूँगा क्यों नहीं पढ़ा, ये नहीं पढ़ा, ऐसा हुआ है वैसा, कुछ नहीं पूछना, रिफंड ले लीजिए, मेरे को कुछ नहीं पूछना, ठीक है ना। तो ये तो बस मैं आपको एक एनकरेज करना चाह रहा हूँ ये चीजें बोल के। वैसे पढ़ेंगे तो डेफिनेटली पास होंगे, बस ये एनकरेज करना चाहता हूँ कि आप एक सिक्योर फील करोगे यार मेरे 300 रुपए बर्बाद नहीं गए, बस इसलिए मैं कहना चाहता हूँ। तो होपफुली आपको वीडियो हेल्पफुल मिलेगी, और जो बच्चे पहले से पढ़ रहे हैं इसी प्लान के हिसाब से पढ़ते रहिए। मिलते हैं हम ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, और हम फिर आगे चलेंगे फटाफट से। आगे यूट्यूब पे वीडियो कंटिन्यू आती रहेगी और इसी तरीके से चलती रहेगी, क्योंकि अब बच्चे बोलते हैं कुछ कि सर क्या फायदा, हमारा पेपर तो हो गया। भाई पेपर लास्ट जो है ना fm का, वो 25-26 जनवरी के आसपास है, तब तक मैं सारी चीजें बनाता रहता हूँ। तो जो बच्चे दे चुके हैं मान लो 2 तारीख को पेपर, वो बोलेंगे अब बता रहे हैं सर ये बात, तो पहले तो हमने नहीं देखा ये बातें। तो भाई पेपर चल रहे हैं तो वो बच्चे बिल्कुल भी नाराज ना हो, नए कोर्सेज भी बहुत जल्दी लॉन्च हो जाएँगे आपके सेमेस्टर 4 के लिए। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हमारे व्यूअर्स तो बहुत अच्छे हैं, बहुत हैं, लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते चैनल, तो आप भी सब्सक्राइब कर लीजिए। आपके हम साथ कम से कम तो 1.5 से 2 साल आपकी जर्नी में तो हम साथ ही रहने वाले हैं, ठीक है ना। तो 2 साल आपको जब साथ रहना ही है तो क्यों वेट करना, सब्सक्राइब करिए, सारी नोटिफिकेशन आपके पास आता रहेगा। Thank you so much.